Hello friends, आज मैं आपको Poetry 2010 की मूवी एकस्ट्रे करने वाल हूँ ये मूवी एक Grandmother की बारे में है, जो Poetry करना चाहती है पर उसके Family में जो Crime होता है, उससे वो भाग नहीं सकती एक जबर्दा Statement के साथ ये मूवी एकस्ट्रेक्ट होती है, तो चलिए शुरू करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमें एक नदी दिखाई गई है, नदी के किनारे पे कुछ बच्चे खेल रहे होती है वो जब नदी में देखते है, तो वहाँ एक लड़की की बॉड़ी तेर रहे होती है इसके बाद नेक सिन में हमें जो ग्राइन मदर है, वो दिखाई गई है हमारे में गारेक्टर का नाम मिया है ये हॉस्पिटल में बेटी हुए होती है, ये डॉक्टर के पास आती है, तो इसके शिकायत होती है कि इसका हाथ दुकरा है डॉक्टर से बात करते करते उसे एक शब्द याद नहीं आता डॉक्टर इसके लिए कंसर्ण हो जाता है कि अगर इसे कोई भी वर्ड याद नहीं आ रहा होगा तो ये बड़ी बीमारी हो सकती है उसके लिए टेस्ट और वह मंगवाता है मिया के आम के लिए डॉक्टर कहते है कि थोड़ी एक्जरसाइज करनी चाहिए होस्पिटल से मिया जब भार आती है वहाँ एक औरत रो रही होती है नदी में जो लड़की मिली थी ये उसकी ही मदर है ये लड़की और मिया का ग्रैंसन ये दोनों एकी स्कूल में पढ़ते थे मिया को अब ये पता जल जाता है मिया होस्पिटल से निकल के अपने जॉब पर आ जाती है एक बहुत बुड़ा आदमी होता है जिसके केर वो रखती है इसे वो नहला दी है इसके सब वो काम करकर वहाँ से जाती हुई हमें दिखती है जाते जाते इस आदमी को बता कर जाती है तो ये आदमी उसे रोकने वाला होता है पर वो कहती है कि बहुत सारे काम मैंने आच कर लिये है ये बुढ़ाद में फिर उसे पास बुलाता है उसे as a bonus बहुत सारे पैसे देता है मिया जहाँ काम करती है उसके नीचे ही ग्रोसरी शॉप होता है ये जो ग्रोसरी शॉप है ये इस old man की daughter-in-law चलाती है मिया डाटर-in-law से कहती है कि old man ने मुझे बहुत सारा bonus दिया है डाटर-in-law कहती है कि तुम्हें वह बहुत पसंद करता होगा वह अन्हाँ किसी को भी पैसे नहीं देता मिया जब घर पर आती है बहुत सोल से गाना चल रहा होता है गाना चलाकर उसका grandson सोह हो होता है कुछ गलत है ऐसा मिया को लगता है और उससे पूछती है पर वो कुछ भी नहीं बताता मिया के grandson का नाम जॉंग है जब रात होती है तो जॉंग खाना खारा होता है तब मिया उससे पूछती है में तुम और बहुत सारे कॉल लगाए थे तुम ने क्यों नहीं ऊठाए थे जॉंग कहता है कि मेरा मोबाईल कराव है मिया उसे बुछती है कि आद जो लड़की मर गई थी वह तुमारे क्लासरूम में है तुम उसे जानते होगे जॉंग कहता है वो मेरे classroom में थी पर मुझे उसका नाम भी नहीं पता था मिया को exercise की जरूरत है इसलिए मिया और जॉंग यह दोनों रात में badminton खेलते है जॉंग को अपने friends का call आजाता है और रात में यह अपने friend के साथ यह निकल जाता है next scene में हम देखते है मिया जोती है कि cultural center में आती है इसे poetry का class करना होता है जब वहाँ पोच्छती है वहाँ के secretary कहती है कि हमने पूरी admission feel कर ली है मिया कहती है कि और कुछ नहीं हो सकता उसे यह करना ही होता है तो इसलिए अब यह इस class को join कर लेती है मिया class में बैठती है poetry सिखाने वाला professor जो होता है उसके हाथ में apple होता है वो सबसे कहता है कि आपने कितने बार apple देखा होगा life में पर कभी भी आपने really apple नहीं देखा है जब आप apple देखोगे उसके बार काईया आप देखोगे उस पर जैसा light आ रहा है उस पर जो frequent से बहुत सारी चीज़े आपको देख जाएगी इस तरह से आपने कभी भी apple को नहीं देखा होगा वो उन सब को फिर exercise देता है उन सब को actual में चीज़े जो होती है वो देख कर आने होती है प्रोफेसर कहता है जब भी तुम चीज़ों को सही तरी के उसे देखोगे तो poetry अपने आप आ जाएगी मिया घर पर आती है और यही exercise करने लग जाती है थोड़ी दिन में उसका grandson आता है और अपने बहुत सारे friends को लेकर आता है यहाँ उनके एक secret meeting चल रही होती है निगस दिन मिया वरांडे पर बैठती है और पेड को देखती है पेड को वो पहली बाद देख रही है इस तरह देख रही होती है उसे फिर एक call आता है जोंके friend के parent का यह call होता है मिया गेती है मेरी poetry class है यह खतम करकर हम मिल सकते है जहें poetry class खतम हो जाती है तो पेड़ पेरेंट वहाँ आय होता है यह parent फिर मिया से पूछता है क्या तुम poetry कर रही हो मिया कहती है कि मैं सिर्फ classes वगरा ले रही हूँ वो फिर कहती है कि मैं हमेरी साथ से poetry करना चाती थी मेरी पेटी थी वो भी मुझे कहा करती थी कि तुम poetry सीखनी चाहिए मुझे कभी वक्त ही नहीं मिला जब वो छोटी थी उसके teacher ने भी उसे inspire किया था पर अब 50 साल बात जब उसने poetry class का poster देखा तो अब उसे इससे pursue करना था यह parent फिर मिया को एक hotel में लेका राता है यहाँ और भी चार लोग होते हैं यह जो बात करना चाह रहे हैं यह beer विगरा मंगावकर बोस्वन कर रहे होते हैं तो इन्हों से एक बोलता है यह हमें जल से जल इस पर बात करने चाहिए फिर जो matter है यह सब को समझाते है जो लड़के river में मिली थी उसने suicide कर ली थी इसने suicide छे लड़कों की वज़े से की थी वो सब मिलकर इसका बहुत सालों से rape कर रहे थे अब वो सेहन नहीं कर पाई इसलिए उसने suicide कर ली थी यह parent कहता है यह जो छे लड़के थे उन्होंने confession कर लिया है और यह जो छे लड़के होते है यह इन parents के ही son होते है यानि कि मिया का grandson जौंग भी इसमें शामिल था पिछले sin में हमने देखा था कि John अपने friends के साथ beating कर रहा है यह वही problem वो face कर रहा है यह parent फिर बोलता है कि इतना जादा mentor हमें यह बंड़न नहीं देना चाहिए पुलिस और लड़के की जो मदर है इनसे हमारी बातचित बहुत ही सही चल रही है हम पैसे देखकर यह settlement कर सकते है यह सब बात वो कर रहे होते है तो यह मिया वहाँ से चली जाती है बाहर जाकर लाल फूल होता है जिससे वो देखने लग जाती है यह parent फिर उसके पास आता है मिया कहती है यह जो लाल फूल है यह bird represent करती है और यह जो फूल होता है यह shield की तरह होता है यह भी उसे कहती है इसका मतलब है यह जो हुआ है गलत हुआ है पर इन सब को यह शील्ड कर रहे है रात में जब वो घर आती है तब जॉंग वहा होता है जो सब चीजे हुई है जॉंग को इससे कुछ भी फ़र्ग ने पड़ रहा मिया भी उसे कुछ भी बोल नहीं रही जब जॉंग स्कुल के लिए बाहर निकल जाता है तो मिया उसके रूम में आती है उसका म्यूजिक चल रहा होता है उसे बन करना होता है तो यह बन नहीं कर पाती है बहुत डिस्टर्ब हो जाती है इसकी चीजे भी यह ढूंटे है यह उसे कुछ ना कुछ तु मिल जाए मिया को फिर से पैरेंस का कॉल आता है और इनकी मिटिंग हो रही होती है यह सब डिसाइड करते है कि सबने मिलकर 30 मिलियन वान दे दी है तो यह मदर कुछ भी नहीं करेगी यह सही से डलमेंड आमाउन होगा इस पर यह सब एगरी करते है मिया घर जाते वक्ट चर्च में जाती है चर्च में जाने के बाद उसे कुछ स्कूल गर्स दिखती है वो मिया को नोटिस करती है मिया को लगता है कि यह जौन को जान दी है और मुझे भी पहचान दी है उससे guilty महसूश होता है और वहां से वो चली जाती है फिर वो अपने जॉब पे हमें दिखाई गई है ओर मैन का वो खैल रखती है उससे नहे हिला दिए सब काम उसका कर देती है ये जो ओर मैन होता है उसे पूछता है कि आज क्या हुआ है तो स्माइल नहीं कर रही मिया जो होती है यह हमेशा बाती करती रहती है और इसका नेचर बहुत ही अच्छा होता है मिया कहती है कि मुझे लोग कहते थे कि मुझे ज़्यादा स्माइल नहीं करना चाहिए वरना आदमियों को गलत सिंगनल जा सकता है यह कहकर वह बात टाल देती है ये ओल्ड मैन भी इस पर हसने लग जाता है मिया फिर ओल्ड मैन की घर पर ही शावर लेने लग जाती है शावर में रोने लगती है ये उसके साथ जो भी हो रहा है इसलिए उसकी बहुत बुरा लग रहा है ओल्ड मैन भी ये पहचान लेता है और बाहरी आवाज सुन रहा होता है मिया जब घर पर आती है तो जॉंग टीवी देख रहा होता है वो सब मेस करता है और अपने रूम में चला जाता है मिया उसे फिर से बापस बुलाती है मिया उसे कहती है जो भी गंदेगी तुम ने की है यह तुम्हें ही साफ करनी है यह सब साफ करकर वो अपने रूम में चला जाता है मिया से रहा नहीं जाता वो जॉंग के रूम में जाती है और उसे पुछती है कि तुमने ऐसा क्यों किया है मुझे जवाब दो जॉंग ब्लैंकेट भेहन लेता है और मिया एक ब्लांकेट उससे निकालनी पाती नेक्स दिन ब्रेक्वास्ट में ज़रा ओक्वर्डनेस होता है जॉंग अच्छे से नहीं खाता तो मिया उसे कहती है कि मुझे एक ही वर्ड में चीज अच्छी लगती है तुमारे मुँ में फूड जो तुमें सब कुछ ये खतम करना है इसके बाद नेक्सिन में जॉंग के स्कूल में मिया हमें दिखती है अपने पोईटर के लिए ही इंस्पिरेशन वो ढूंड रही है जो लड़के मर चुके है वो इस स्कूल में थी वो कहा कहा जाकर आई होगी ये सब वो देखकर वो अंडर करती है सिटी में एक जगा पर पोईटर रीडिंग चल रही होती है मिया वहाँ जाती है वहाँ जाने पर बहुत सारी पोईटरियों सुनती है वहाँ एक यंग लेड़ी होती है जिसके पास मिया जाती है उसे कहती है कि तुम बहुत ही अच्छी से पोईट्री करती हो पर तुम ही पहले पोईट्री नहीं कर पाती थी मिया की तरह ही होती है मिया उसे पुछती है कैसे तुम आप पोईट्री कर सकती हो वो औरत उससे कहती है कि poetry करना ये एक flow की तरह होता है जब inspiration आती है तब सब कवीता बहर आजाती है मिया कहती है कि मैंने भी बहुत dry किया था तो ये औरत कहती है कि तुम्हें try नहीं करना है जो feelings होती है ये poetry में तुम्हें उतारनी है जो तुम feel कर रहे हो ये सबसे ज़्यादा honestly तुम्हें अपने poetry में डाल देना है मिया फेसे old man की पास आती है इस old man ने आज उसे pills लाने के लिए बोला होता है मिया ये pills लेकर आती है old man ये ले लेता है मिया जब इसको बात दे रही होती है तो इसका erection हो जाता है मिया ये देखकर चीट जाती है वो कहती है कि जो pills थी वो किसके लिए थी योड मैन कहता है कि मेरी last wish है मुझे आदमी की तरह महसूस करकर मनना है मिया कहती है कि अब अब अमने आपका ख्याल तुम खोदी रखो अब वो वहाँ फिर से नहीं आने वाली मिया को डॉक्टर ने उसके result के लिए बुलवाया होता है वो उसे पता चलता है कि उसे Alzheimer है थोड़े दिनों बाद वो सब कुछ भूलने लग जाएगी वो आप डॉक्टर के पास full होते है वो कहती है ये जो full है ये pen simulation करते है मिया जो भी सब experience कर रही होती है ये ही उसे world में दिखता है वो अपने notebook में लेती है जैसे time pass होता है वैसे flowers भी fade होते जाते है मिया फिर उस parent के पास आती है उसे कहती है जो भी सब पैसे हमें उस mother को देने है उतने पैसे मेरे पास नहीं है क्या तुम मुझे loan दे सकते हो ये parent उसे मना कर देता है next day मिया poetry class में जाती है poetry class में सब लोगों के जो beautiful experience है वो है जता रहे होते है मिया का जब done आता है तो कहती है कि मेरी बड़ी sister थी जब भी मैं छोटी थी तो मुझे पुकार दी थी और मेरे hairs को अच्छे से करती थी ये हो कौम करती थी जब भी हो मुझे पुकार दी थी उस पुकार में प्यार था वो जब मेरे बाल सहल आती थी तो मुझे बहुत beautiful लगता था वो मुझे बहुत ही प्यार करती थी मिया घर जाते वक्त river के पास आती है जहाँ इस लटकी ने suicide की थी उस spot पर वो आ जाती है यहाँ एक rock पर बैठती है और वो ही सोचने लग जाती है वो जो feel करी है यह poetry में उतार नहीं पा रही वहाँ फिर बारिश आ जाती है वो बस लेकर जो old man था जिसके पास वो फिर से जाने नहीं वाली थी वो वहाँ आ जाती है उसने अब यह भी कहा था कि उसे फिर से beautiful महसुस करना है old man के पास आकर उसे pills देती है यह दोनों फिर intimate हो जुके है यह हमें दिखता है मेया जब घर पर आती है वहाँ एक reporter आयो होता है यह जो reporter होता है इसे settlement के बारे में जो भी सब हो रहा है इसके बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं होता पर इसका guess होता है तो मेया से बात करने लग जाता है मेया उसे बहुत सारी information देती है पर उसे फिर realize होता है इसे सच मुछ में कुछ भी पता नहीं होगा यह मुझे सिर्फ information निकल वालेगा इसलिए उसे वो दूर भागती है रिपोर्टर को जो भी सब information मिया ने दी थी इसकी वज़े से अब parents पर ज़्यादा ही pressure बढ़ चुका है parents ने मिया को बुला आता है मिया को सब कहते हैं कि जो mother है उसके पास तुम जाओ उसे कहो कि उसे कितने पैसे हम देने वाले है तुम औरत हो तो तुम औरत से अच्छी तरीके से बात कर सकती हो तुम जो भी अब सब कहोगे यह बहुत ही important होगा जोंके classmate का parent होता है अब मिया को जिस लड़की की family थी उसके पास वो लेकर आता है मिया वहाँ पोचती है घर पर जाती है पर वहाँ कोई भी नहीं होता उस लड़की की photo हो देखती है neighbor मिया को कहती है कि घर पर कोई नहीं है लड़की की mother जो है वो field पर कही है वो शाम तक आएगी मिया कहती है यह field में जा सकती हो कि आज मैंने apricot खाए और यह जाड से नीचे किर चुके थे एक नई life की तलाश में और कुछ beautiful बनने के लिए यह जमिन पर पड़े हुए थे मिया फिर mother से कहती है कि यह साल crops के लिए तो बहुत ही अच्छा होगा इतना अच्छा sunlight आ रहा है मदर कहती है कि अब अच्छा crop आएगा और बहुत ही जादा supply भी हो जाएगा इसलिए जादा पैसे उन्हें नहीं मिलने वाले मिया कहती है कि मुझे यहां रहना कितना अच्छा लगेगा मदर कहती है कि actual में जब तुम यहां रहोगे तो यह बहुत ही difficult होता है चली जाती है पैरन्स को कहती है कि मैं उसकी मदर से मिलनी पाई मिया फिर से poetry reading में आती है वहाँ एक police officer होता है जो लोगों को हसाता है poetry करता है इसकी poetry इतने beautiful नहीं होती है और यह generally dirty भी होती है मिया की वहाँ जो friend होती है उससे कहती है कि poetry के meaning ही यह है कि यह beautiful हो कहा था वो सब कहती है police officer उसे apply justice करता है police officer कहता है कि मुझे इतना सब कुछ इसके बारे में नहीं पता इस poetry class में मिया का जो teacher होता है उसे भी invite किया होता है वो यहाँ और एक poet को लेकर आता है जब यह सब dinner करने के लिए बैठते है तो मिया अपने teacher से कहती है कि आपने मुझे बताया था कि poetry उड़ने चाहिए पर ऐसा मेरे साथ नहीं हो पा रहा मिया कि teacher के साथ और एक poet जो आया होता है यह दर्द में होता है यह बहुत यह drunk होता है और इसको इस पर believe नहीं हो पाता वो यह believe नहीं करता यह poetry fly करती है inspiration आ गई और आपने सब कुछ लिख डाला एसा कभी भी नहीं होता यह इस poet का perspective होता है हर poet अलग-अलग होता है और सब की process अलग-अलग होती है इस class के बाहर मिया होती है और वो रो रही होती है police officer उसके पास आता है उसे पुछता है कि क्या कुछ problem है next day मिया ने जो लड़की ने suicide कर ली थी उसकी photo अपने पास लाई होती है और वो lunch table पर लग देती है यॉंग वहाँ आता है इस photo को देखता है पर उस पर ज़्यादा कुछ react नहीं करता अपने आप डीवी देखने लग जाता है यॉंग फिर नेचे छोटी लड़कियों के साथ खेल रहा है यह हैं में दिखता है जो भी सब उसने किया है इससे उसे कुछ फरक नहीं पढ़ रहा और अपने life का enjoy कर रहा है इससा सब कुछ मिया देख रही होती है अब जो मदर थी उसके साथ सब बैरेंस की मिटिंग चल रही होती है ये दोनों एक दुसरी को जानती है मिया वहाँ से बाहर चली जाती है एक पैरेंट उटता है उसे पूछता है कि तुम कहा जा रही हो मिया केती है कि मैं पैसे नहीं देपाऊंगी यह parent कहता है तो यह पैसे देने ही पढ़ेंगे अगर तुने पैसे नहीं दी है तो यह settlement नहीं हो पाएगा यह बहुत ही बुरा हो सकता है मिया को पैसे देने ही पढ़ेंगे मिया फिर हमें दिखती है ओल्ड मैन के पास हुआ जाती है उसे कहती है कि मुझे 5 million यान चाहिए यह ओल्ड मैन उसे पुछता है किस के लिए चाहिए यह उसे कुछ भी बता नहीं रही होती वो कहता है कि क्या मैं तुम्हें ऐसे ही दे दू मिया फिर उसे blackmail करती है वो कहती ही कि जो भी हमारे साथ हुआ था वो तुम्हारे family को में बता सकती हो और मैन उसे पुछता है क्या तुम मुझे blackmail कर रही हो और मैन के पास कुछ option भी नहीं होता इसलिए वो सब पैसे उसे दे देता है मिया यह सब पैसे parent को जाकर दे देती है घर आते आते यॉंग उसे gaming parlor में दिखता है उसे वहाँ से वो निकाल थी है और एक restaurant में लेकर आती है उसे उसका जो फेवरेट पिजा होता है वो वो खिला थी है वो फिर यॉंग को कहती है कि कल तुमारी मदर आने वाली है यॉंग को फिर वो कहती है कि तुमाचे से आप बात ले लेना जब तुम अपनी body clean रखोगे तब ही तुमारा mind भी clean रह सकता है रात में दोनो बेड मेंटन खेल रहे होते है तो मिया का पुलिस friend यहां आ जाता है यॉंग को arrest करकर वो लेकर जाते है मिया उसके फ्रेंड के साथ ही बैड मेंडन खेने लग जाती है इसका मतलब है यांग को उसने ही आरेस्ट कर वाया था यांग जेल में जाने से पहले उसे एक मैसेज वो दे कर गई है उसके जो बॉड़ी है उसे वो फर्स ली क्लीन करने है उसके बाद ही वो अपना माइंड क्लीन कर पाएगा उसे अपना माइंड क्लीर करना है और यह एक प्रोसेस है यह उसे कह कर जाती है रात में एक पोईटर लिखती है दूसरे दिन पोईटर लिखी होती है यहां मिया नहीं आती उसके teacher को उसने जो poetry लिखी होती है वो देकर वो चली जाती है मिया के daughter घर पर आती है तो मिया उसे कही भी नहीं दिखती है जो मिया ने poetry लिखी थी वो हमें आप पढ़कर सुनाई जाती है इसमें लिखा होता है कि दिन भर आकाश में freedom के साथ birds गुमते है जो फिर से forest में आते है क्या वो तभी भी sing कर रहे होते है इसमें लिखा होता है जो confession में करना चाती हो क्या हो में कर सकती हो अब ए goodbye कहने का time आ चुका है जो promises कभी भी खतम नहीं होते जो pair कभी मुकमल नहीं होता जिस तरह से shadows मिट जाती है इसी तरह से अलविदा लेने का आज टाइम है यह letter जब चल रहा होता है तब जिस लड़की ने suicide कर ली थी वो लड़की हमें दिखाई गई है वो school में है bridge पर जा रही है जहाँ उसने suicide की थी यह हमें दिखाई जाता है यह जो सब feelings है यह इस लड़की की और मिया की सेम है यह हमें दिखाई जाता है यह letter फिर आके बढ़ता है यह letter में लिखाऊता है यह मैं सब के लिए pray कर रही हो आप सब को पता होगा कि मैं आप सब से कितना प्यार करती थी मैं आप सब को दुबाई देती हूँ और मैं dream करना start करती हूँ अब मैं सोने जा रही हूँ पर मैं फिर से light में उठूंगी यह जो सब कविता है यह heaven के बारे में है अब हमें bridge दिखता है जिस पर लड़की है और अब यह कुदने वाली है मिया ने भी इस bridge से ही छलांग लगा कर suicide कर ली है मिया जो है यह heaven पर believe कर रही है उसका जो अंध है उसमें वा heaven में चली गई है यह वो believe करती है लड़की ने suicide कर ली थी पर यह बदल नहीं सकती यह लड़की एक अच्छे जगा भरे यही वो hope कर सकती है इस लड़की के लिए जो भी सब करना था तो मिया ने वो कर डाला है इस लड़की को justice मिलना चाहिए तो अपने grandson को ही जेल में उसने डाल दिया है लड़की की mother को उसके financial situation के लिए बहुत सारे पैसे मिलने चाहिए थे यह भी उसने insure किया और उसने वो पैसे उसे दे दिये है हमें लग सकता है यह इसने suicide क्यों किये पर इसका जो भी सब उसे करना था वो एक कर चुकी है इसके grandson का education चल रहा था इसकी वज़े से उसके साथ वो रह रही थे यह अब कतम हो चुका है इसका grandson अब जेल में चला जाएगा और इसका अब कुछ point ने रहा वो एक poetry करना जाती थी लास्ट में करकर वो चली गई है मियाँ को Alzheimer है और वो सब कुछ अब भूलने लग जाएगी जिस तरह से उसका nature है वो free है लोग से बात करती है और वो एक करनी पाएगी अब उसके इस world में सब कुछ काम खतम हो चुके है तब उसने अब suicide कर लिया पर वो hopeful है कि वो heaven में जाएगी कोई इसके लिए ज़्यादा दुखी ना हो इसलिए वो सब को बता कर जाती है कि वो जा रही है अपनी मर्जी से जा रही है और सब के लिए वो दूबा कर कर जाती है यही movie खतम हो जाती है लास में मिया को जो भी सब सही लगा उसने वो कर डाला मरते वक्त उसे जो peace चाहिए था उसने खुद से बना लिया लड़की जो है वो एक अच्छे place में होगी यह अपने मन में उसने डाल लिया है जिससे वो शान्दी से मर सकती है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुईज लेकर आते रहता हूँ तो प्लीज इस चानल के सबस्क्राइब कर दीजे और बेल इडिवेशन आइकोन दाने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमूरी के साथ तब तक के लिए थैंक यू और आप अपने आपका खैल रखिया